ना बच्चे लोग तुम लग तु तयार हो गए होगे ना दो करके अभी तुमारा पाठ भेज रहे हैं बहुत आनंद के साथ सुनो समझो रादे रादे अरे बहुत संदर गोबर्दन कृष्ण तुम तुम बिल्लु पत्र ले करके अच्छा सिव जी भी साथ में लगता तु सिंगार है तुमारा नर्मदा मा के किनारे बहुत अच्छी बात है मैं अभी पाठ भेज रहा हूँ तुमारा राधी राधे हमको जो अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त है शरीर का बल बुद्धी का बल अर्थ संपत्ती शिक्षा भाव प्रेम ज्ञान वो सब के द्वारा अभाव ग्रस्ट को दे करके उसको सुखी बनाना चाहिए इसी को दान कहा जाता है किन्तो दान का अंकार नहीं करना चाहिए बलकि यह समझना चाहिए कि जिसको हम दे रहे हैं वो उसी की बस्तू है और वो बस्तू अब तक मेरे घर पड़ी हुई थी आज हमने उसकी बस्तू उसको दे दिया तो इसमें हमने कोई बड़ा काम नहीं किया उसका सामान उसको दे दिया अब तक नहीं दिये थे वो हमारी गलती थी अर्थात आज हम उसके रिन से मुक्त हुए उसका रिन था हमारे उपर आज हम उसके रिन से मुक्त हो गए उसको दे दिया, तो उसके रिन से मुक्ती मिल गई, अब वो हम उसके कृपा माने, कि उसने अपनी चीज आ करके हम से ली, हमको उसके पास नहीं जाना पड़ा, हम कहां तक खोज़ते उसको, तो हम उसको खोज़ते नहीं गए, वो खुद ही आ करके कृपा करके अपना सामान ले गया, ऐसा भावमन में बनाने से साथ पिकता बढ़की है, और यह हम ऐसा सोचेंगे, कि अरे मैंने उसको दिया, अपनी चीज इतना दिया, उसके पास क्या था हो, तो बिलकुल कंगला था, विखारी था, और मैं बहुत धनवान हूं, मैंने दिया, तो ऐसा सोचने से त तमोगुन बढ़ता है, तमोगुन से अज्ञान बढ़ जाता है, और यदि हमने भाव भक्ती प्रेम से उसको दिया, तो सतोगुन बढ़ता है, तो ज्ञान बढ़ता है, जिससे शीतलता मिलती है, आनन्द मिलता है, और इसी से जीवन धन्य होता है, गुन्दावन विहारी कि ये राधा रानी की जैड ानी कि ये से णेन कि ये सिर्ख्ट करें हुआ सogram भाल कर दो कि ये ये यार कि ये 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 येWhen चैजल कि ये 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 ये